वेलकम गाईज आज में रिव्यू करने जा रहा हूँ इंस्तान उभा इजी इंस्तेंट लोन अप्लिकेशन की 4.4 तर रिव्यू अल्रेडी है यहाँ पे और 100 के से भी ज़्यादा डाउनलोच है और यह अप्लिकेशन वाले क्लेम करते हैं कि भाई आप लोगों को आसानी से 5000 रुपीश से अब तो 30,000 तक लोन मिल जाएंगे यहाँ पे 92 देश से 180 देश तक आप लोगों को रिपेमेंट पीरिड भी मिलेंगे और 36 परसंट के आसपास इंतर स्टेट पर आप लोगों को लोन मिलेंगे अभी भाई यहाँ पे तो इन लोगों ने बहुत सारी सीज़े बताया है लेकिन रियलिटी में कैसा है यह अप्लिकेशन रियल है या फेक अप्लिकेशन है आप लोगों को लोन बगरा मिलेगा या नहीं यह अप्लिकेशन सेफ है या नहीं इस application पे आप लोगों को repayment बगरा करना है या नहीं करना है अगर आप लोगों को repayment नहीं करोगे तो क्या होगा और भाई इस application की customer का contact details और overall application कैसा है आज मैं बिल्कुल ही simply भासा में आप लोगों को बताने वाला हूँ तो इस वीडियो को लास तक जरूर देखना का इस पहले ही बता दो यह application रिक से application है यहाँ पर फाइबीस तर रिभीउस देखके या तो 4.4 तर रिभीउस देखके आप लोगों को धोके में नहीं पढ़ना है यह application आप लोगों से बहुत सारी data बाले collect करते हैं और आप लोगो मैं सारा कुछ आप लोगों को इसी वीडियो में बताने वाला हूँ और यह scripted वीडियो नहीं है ठीक है मैं ऐसा ही वीडियो बना रहा हूँ तो कब मैं क्या बोलने वाला हूँ मेरे को भी नहीं पता है अभी गैस देखो एक सीच में और बता दो अगर आप लोगों को instant loan की एक instant loan ले पाओ ठीक है अभी भाई यह इस इंस्ता नोबा लोन अप्लिकेशन है ना बाई पहले बाद तो इस application पे कोई गैरंटी नहीं है भाई लोन मिलने का ठीक है अप लोगों को मिलेगा या नहीं मिलेगा इसका कोई गैरंटी नहीं है और भाई इस application पे यह application वाले क्या कर रहे है कि लोगों को short term loan देके पसा रहे हैं तो अबहराल आप लोग बोल सकते हो कि fraud application है लेकिन भाई इस application पे loan मिलते है अभी कुछ लोगों के साथ बहुत सारी issues and problems भी इस application पर आता है मतलब जैसे कि लोगों को repayment पे issues आता है लोग लोन दो ले ले लेता है बाद में repayment करने के time पर problem आता है लोग repayment भी कर डेता है लेकिन इस टेतास update नहीं होता है बाद में extra fees लोगों को देना परता है अभी मैं आप लोगों को यह पास यहां पर loan दे रहा है लेकिन account पे only 2600 रुपीज ही भेजा है और small duration में जैसे कि six days, seven days, fifteen days, ऐसी period में लोगों से repayment के लिए भी application वाले force कर रहा है अभी application वाले भाई आप लोगों से पूरी data collect करते है और बाद में जब आप लोग repayment नहीं करते हो तो इस application की loan recovery agents आप लो की contact list पर भी application वाले call message कर सकता है तो overall भाई विल्कुल भी अच्छा application आप लोग नहीं बल सकते अभी भाई आप लोगों को यहां पर repayment करना है या नहीं करना है बहुत लोगों का यह doubt होता है मन में तो भाई मैं बता दू आप लोगों को एक भी पैसा इस application पर repayment नहीं करना है अगर यह application वाले आप लोगों को सही से loan देते हैं जैसे यह लोग बताते हैं ऐसे loan देते हैं तो ही आप लोगों को repayment करना है कुछ लोगों के साथ जैसे यहां पर लोग बता रहा है कि भाई तीन महीना बोलके 7 देश 15 देश के लिए loan दे दिया है और बाद में repayment के payment नहीं करना है आप लोग चाहो तो इस एप्लिकेशन के ऐगेंट साइबर्ट्रेंट पर कम्प्लेंट कर सकते हो और भाई अपनी कम्प्लेंट को भी डाउंलूद कर लेना और अपनी Context के साथ से यार कर देना ताकि लोगों को भी पता सले तो यह application वाले अगर आपकी contact list पर call message करेंगे तो लोग इतना serious link नहीं लेंगे Overall भाई बिल्कुल भी आच्छा application नहीं है आप लोग इतना हो सके इस application के सक्कर से दूर ही रहो तो ही बहतर है ऐसे loan मिलते है गाईस अगर आप लोग अपने रिक्स पर अपलाई करके देखना साथ हो तो कर सकते हो लेकिन मैं recommend नहीं कर पाऊंगा गाईस तो अबरल मुझे तो बस इतना ही बताना था अगर आप लोगों को आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लेम आ रहा है तो बिंदास आप लोग comment पर बता सकत हो ठीक है तो आज की वीडियो में इतना ही था गाईस बाई बाई गाईस लाव यू गाईस